जो सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने बनाया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपको बनाना है कि नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत इनमें से किसने बनाया था। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी डार्विन ने। आपको बता दें दोस्तों कि नेचुरल सिलेक्शन यानी प्राकृतिक चुनाव का जो सिद्धांत था वो डार्विन नामक वैज्ञानिक ने दिया था। और न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण के नियम दिए थे। और मेंडल की बात करें दोस्तों तो आनुवंशिकता का जन्मदाता कहा जाता है। और आर्किमिडीज की बात करें दोस्तों तो इन्होंने पानी में डूबती वस्तु के बारे में आर्किमिडीज का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा प्राणी सांपों से लड़ता है? आपको बताना है कि इनमें से कौन सा प्राणी है जो सांपों से लड़ता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी नेवला। बता दें दोस्तों कि नेवला जो सांपों से लड़ता है यह एक स्तनधारी जंतु है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है, आपको बताना है जो रेबीज है उसके टीके की खोज इनमें से किसने की थी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी लुई पाश्चर ने। आपको बता दें कि सन 1860 में फ्रांसीसी वैज्ञानिक लुई पाश्चर ने रेबीज का टीका खोजा और रेबीज जो कि कुत्तों के काटने से होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, पिपरी निम्नलिखित के लिए प्रसिद्ध है। आपको बताना है जो पिपरी है वो इनमें से किसके लिए प्रसिद्ध है। इसके राइट आंसर की बात करें दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी पेनिसिलिन फैक्ट्री। आपको बता दें कि जो पिपरी है वो महाराष्ट्र के पुणे ज़िले में स्थित है नामक स्थान है और यह पेनिसिलिन बनाने का कारखाना स्थित है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, लौह अयस्क आवश्यक है। आपको बताना है जो लौह होता है वो इनमें से किसके लिए आवश्यक है। इसके राइट आंसर की बात करें दोस्तों, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा दोस्तों डी यानी उपर्युक्त सभी। आपको बता दें दोस्तों कि शरीर के लिए लौह यानी एफी एक आवश्यक तत्व है और यह हीमोग्लोबिन व आरबीसी के निर्माण के लिए, सामान्य स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए और शरीर के ऊतकों तक ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं आगे।
दोस्तों यदि आप Group D की प्रिपरेशन करें दोस्तों तो आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण eBook मैंने बनाया है जो निश्चित तौर पे आपको ले लेना चाहिए। दोस्तों मैथ का मैंने 500 क्वेश्चन का गेस पेपर रेडी किया है specially for railway group D examination 2022 के लिए स्पेशल एडिशन इसे रेडी किया गया है। कंप्लीट 500 क्वेश्चन को आप पूरा प्रिपेयर कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, जो मैंने यहाँ पे रेडी किया with complete solution and trick के साथ आपको मिलेगा आपके प्रैक्टिस के लिए बहुत बेहतरीन।
और सर दोस्तों जीके, जीके के जितने भी टॉपिक बनते हैं उन सभी को एक साथ आपका पूरा जीके स्टडी जीके बाहर जाएगा नहीं, अप्रॉक्सीमेटली 10 नंबर के आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो सब कुछ आप इसी से कवर कर पाएंगे। ये दोनों ई बुक बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड साइंस का पोर्शन दोस्तों, इसके लिए स्पेशली मैंने 1001 क्वेश्चन जो अति संभावित, जो बार बार क्वेश्चन रिपीट किया गया है, इस ई बुक को मैंने रेडी किया है स्पेशली फॉर Group D आपकी परीक्षाओं के लिए। और इन सभी प्रश्नों के डिटेल के साथ मैंने इस ई बुक में आपके लिए डिलीवरी दी है जो आपको बहुत हेल्प करेगा। बस फटाफट लेके आपको रिवीजन स्टार्ट करना है। दोस्तों इन सभी ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, फटाफट ले लीजिए और सारे के प्रैक्टिस और इन सभी का रिवीजन स्टार्ट कीजिए। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका मिल जाएगा।
भोजन में शर्करा की जांच किसे डालकर की जाती है? आपको बताना है जो भोजन होता है उसमें शर्करा की जांच किसे डालकर की जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी आयोडीन। आपको बता दें दोस्तों कि भोजन में शर्करा की जांच आयोडीन को डालकर की जाती है और आयोडीन शर्करा से क्रिया करके उसकी मात्रा को पहचान योग्य बना देता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, नगरीय जनसंख्या के तुलना में कृषि श्रमिकों में कौन सी बीमारी सामान्य है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको बताना है दोस्तों, ये मैक्सिमम बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। जो नगरीय जनसंख्या के तुलना में कृषि श्रमिकों में कौन सी बीमारी सामान्य है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी फेफड़े की बीमारी। आपको बता दें कि कृषि श्रमिकों को फेफड़े की बीमारी होना सामान्य बात है, क्योंकि वे फसलों को काटते तथा अनाज निकालने तक तरह-तरह के कण सांस लेते वक्त अवशोषित करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, कोको का कौन सा भाग चॉकलेट में गंध के लिए इस्तेमाल किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ना जो कोको होता है उसका कौन सा भाग चॉकलेट में गंध के लिए इस्तेमाल किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी बीज। आपको बता दें कि चॉकलेट में गंध के लिए कोको अर्थात कहवा के बीजों का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्याज परिवर्तित रूप है। आपको बताना है जो प्याज है वो इनमें से किसका परिवर्तित रूप है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी तने का। आपको बताया दोस्तों कि प्याज यानी ओनियन शल्ककंद तने का परिवर्तित रूप है और इसका जो वानस्पतिक नाम है एलुअम केपा और तथा यह लिलिएसी कुल का एक पौधा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा किसी ऐसे पौधे का उदाहरण है जो बीज तो लाते हैं पर फल नहीं देते? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है, आपको बताना है इनमें से कौन सा वो पौधा है जो पौधे का उदाहरण है जो बीज तो लाते हैं पर फल नहीं देते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी चीड़ वृक्ष। आपको बता दें कि जो चीड़ के वृक्ष में बीज तो होते हैं पर फल नहीं बनते हैं और चीड़ अनावृत बीजी पौधे का उदाहरण है और इस पौधे में अंडाशय नहीं पाया जाता, अतः फल का निर्माण नहीं होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों,
दोस्तों अनअकैडमी पे टॉप एजुकेटर आप लोग के लिए टॉप बैचेज ला रहे हैं जो एसएससी एग्जामिनेशन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए एसएससी उद्देश्य बैच है जो C H C G L and C H S L के लिए छः अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है। आप इसे ज्वाइन करके कंप्लीट रिवीजन कर सकते हैं। इसके अलावा एम बैच है जो स्पेशली सीपीओ के लिए लाया जा रहा है और सभी एसएससी एग्जामिनेशन जो 2022 के लिए उसके लिए कंप्लीट बैच है जनरल स्टडीज का छः अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है। आप फटाफट इसे ज्वाइन कर सकते हैं। फाउंडेशन बैच है एसएससी एमटीएस जो आगामी होने वाला है सीएचएसएल के लिए से बहुत सारे बैचेज आपके लिए लाए जा रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों अनअकैडमी आपको आस्क का डाउट फीचर भी देता है। आपको कभी भी कोई भी इशू हो आप डायरेक्ट अनअकैडमी एप्लीकेशन से क्वेश्चन सेंड कर सकते हैं, ठीक है। तो आप एक चाहें तो एक साथ लगातार तीन डाउट को भी सेंड कर सकते हैं और रेज हैंड फीचर भी देता है, क्लास के दौरान आप डायरेक्ट कनेक्ट हो सकते हैं अपने एजुकेटर के थ्रू। तो अभी के अभी आप लोग एसएससी एग्जामिनेशन के लिए सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। सब्सक्रिप्शन के लिए अगर आप कोड इस्तेमाल करते हैं ओजे टेन तो इससे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। फिर किसी भी कैटेगरी में इस कोड का इस्तेमाल करेंगे तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा।
कपास प्राप्त होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है दोस्तों, आपको बताना है जो कपास है इनमें से किससे प्राप्त होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी बीज से। आपको बता दें कि जो कपास यानी कॉटन होता है बीज से प्राप्त किया जाता है और कपास का वानस्पतिक नाम गोसिपियम है और यह मालवेसी कुल का एक पौधा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, बीजों का सर्वोत्तम संरक्षण होता है। आपको बताना है जो बीज होते हैं उसका सर्वोत्तम संरक्षण किस परिस्थितियों में होता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठंडी और शुष्क परिस्थितियों में। आपको बता दें बीजों का सर्वोत्तम संरक्षण ठंडी और शुष्क परिस्थितियों में होता है। आर्द्र व ठंडी परिस्थितियों में बीजों के अंकुरित हो जाने का खतरा रहता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में लुप्त प्राय प्रजाति का युग्म कौन सा है? आपको बताना है कि इनमें से कौन लुप्त प्राय प्रजाति का युग्म है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी गार्डन लीजर्ड और मैक्सिकज प्राणी, जो कि लुप्त प्राय प्रजाति का युग्म है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, रंजक व खाद्य पदार्थ बनाने में प्रयोग किया जाता है। आपको बताना है कि जो रंजक व खाद्य पदार्थ बनाने में प्रयोग किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कैरामल का। आपको बता दें दोस्तों कि कैरामल एक भूरा तरल पदार्थ है जो शर्करा को जल या सोडियम कार्बोनेट के साथ 180 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करके बनाया जाता है और इसका प्रयोग रंजक व खाद्य पदार्थ बनाने में किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, एक्वारेजिया में अम्लों का अनुपात है। आपको बताना है जो एक्वारेजिया होता है उसमें अम्लों का जो अनुपात होता है वो कितना होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी तीन संबंधे एक। आपको बता दें एक्वारेजिया में अम्लों का अनुपात तीन संबंधे एक होता है और इसमें तीन भाग एच सी एल तथा एक भाग एच एन थ्री होता है जिसमें सोना घुल जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, नाइट्रोजन यौगिकीकरण के लिए कौन सी फसल सहायक है? आपको बताना है कि जो नाइट्रोजन यौगिकीकरण होता है उसके लिए कौन सी फसल सहायक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी बीन्स। बता दें कि नाइट्रोजन यौगिकीकरण के लिए बीन्स या दालों की फसल सहायक होती है और इनकी जड़ों में पाया जाने वाला सिम्बियाटिक बैक्टीरिया वायुमंडलीय नाइट्रोजन को नाइट्रेट में परिवर्तित कर देता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में कौन सा प्राणी स्तनधारी नहीं है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपको बताना है इनमें से कौन सा प्राणी स्तनधारी नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी मछली। आपको बता दें कि मछली स्तनधारी वर्ग में नहीं आता है, मछली समूह महावर्ग पीसीज में आती है जो कि एक जलीय जंतु है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में कौन स्तनधारी नहीं है? आपको बताना है कि इनमें से कौन स्तनधारी नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी चूहा। आपको बता दें कि जो कि चूहा है, सॉरी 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 इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी मगरमच्छ, जो कि स्तनधारी नहीं है। मगरमच्छ की बात करें दोस्तों तो यह सरीसृप वर्ग में आता है जो कि स्तनधारी नहीं है। और अन्य विकल्पों में दिए हुए सभी जंतु जो हैं डॉल्फिन, मानव और चूहा, ये सभी स्तनधारी हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में कौन सी चीज़ भूमिगत खाद्य तना है? आपको बताना है कि इनमें से कौन सी चीज़ है जो भूमिगत खाद्य तना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी अदरक, गिंगर। बता दें अदरक जो कि एक भूमिगत तना है जो खाद्य पदार्थ के रूप में प्रयोग की जाती है और अदरक व हल्दी प्रकंद या राइजोम प्रकार का भूमिगत तना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जैविक तंत्र द्वारा उत्पादित और जैविक तंत्र की अभिक्रियाओं को प्रेरित करने की अति साधारण क्षमता कहलाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको बताना है जो जैविक तंत्र द्वारा उत्पादित और जैविक तंत्र की अभिक्रियाओं को प्रेरित करने की अति साधारण क्षमता क्या कहलाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी एंजाइम। आपको बता दें कि जैविक तंत्र द्वारा उत्पादित और जैविक तंत्र की अभिक्रियाओं को प्रेरित करने की अति साधारण क्षमता एंजाइमों में होती है और जैविक उत्प्रेरक ही एंजाइम कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, पौधे के किस भाग से जूट की प्राप्ति होती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है, आपको बताना है कि पौधे के किस भाग से जूट की प्राप्ति होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी तना।
स्टीम। जूट जो कि <clears throat> तने के सेकेंडरी फ्लोएम यानी द्वितीयक फ्लोएम से प्राप्त किया जाता है और यह टिलिकेस कुल का एक पौधा है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में कौन सा पौधा तना छिद्रक कीट से खराब रूप से प्रभावित होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि कौन सा पौधा है जो तना छिद्रक कीट से खराब रूप से प्रभावित होता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी गन्ना। आपको बता दें कि गन्ना तथा छिद्रक कीट से खराब रूप से प्रभावित होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, आलू उदाहरण है। आपको बताना है जो आलू है वो किसका उदाहरण है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैक्सिमम रिपीटेड क्वेश्चन है ये। आपको बताना है जो आलू है वो इनमें से किसका उदाहरण है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी रूपांतरित तने का। आपको बता दें कि आलू एक रूपांतरित तना है और इसका वैज्ञानिक नाम सोलोनम ट्यूबेरोसम है और यह सोलेनेमी कुल का एक पौधा है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, काली मिर्च पादप एक है। आपको चार ऑप्शन दिया है, बताना है जो काली मिर्च है वो पादप एक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी लता। आपको बता दें काली मिर्च पादप एक पुष्पित लता है और इसका वनस्पतिक नाम पीपर नाइग्रम है। अगला और लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी है, आपको बताएं जो नाशपाती होता है उसका कौन सा भाग खाया जाता है। इसके राइट आंसर बात करें दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी गूदेदार पुष्पासन। नाशपाती जो एक पोम प्रकार का फल है और इसका खाने योग्य भाग गूदेदार पुष्पासन होता है। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आएगा दोस्तों तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा, क्योंकि हम करा रहे हैं लगातार Group D exam ki taiyari. तो मिलते हैं दोस्तों अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।